Hello friends, welcome back to my channel master crafter. Friends, आज के वीडियो में हम सिक्स सेवन ईयर की गर्ल के लिए sharara या आप इसको gharara भी बोल सकते हैं, इसको आज हम बनाएंगे। इसका जो टॉप है वो मैंने अपलोड कर दिया है, दुपट्टा भी इसका अपलोड हो चुका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। इसके लिए मैंने फैब्रिक लिया है, ये जॉर्जेट का फैब्रिक है और ये कॉटन का। तो इसे मैंने डबल फोल्ड कर लिया है और अब इसकी लेंथ देख लेते हैं। फैब्रिक की लेंथ 21 इंच है और इसकी जो विड्थ है वो 12 है और ये डबल है। अब इसे हम फोर फोल्ड करेंगे। इसके बाद हम ऊपर से मार्क करेंगे बेल्ट के लिए थ्री इंच पर। ये अभी सिर्फ हम ऊपर का पार्ट बना रहे हैं, नीचे का हम बाद में बनाएंगे। एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ये मैंने बेल्ट के लिए निशान लगाया है। बेल्ट को हम अलग से नहीं लगा रहे हैं, इसी को हम फोल्ड करेंगे इस तरीके से। इसके बाद इसकी जो लेंथ है वो यहाँ पर उसका निशान लगाएंगे। तो डेढ़ इंच पर हमने ये आसन के लिए निशान लगाया है और नीचे से नीचे से हम पौने आठ पर लगाएंगे। एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। फैब्रिक मैंने फिक्स ही लिया है, एक्स्ट्रा नहीं लिया है। यहाँ पर हम देख लेते हैं नाइन इंच आ रहा है। यहाँ पर एक राउंड शेप देंगे और अब नीचे मार्क कर लेते हैं। तो नीचे साढ़े नौ इंच पर मार्क किया है और अब यहाँ से इसको मिला देंगे। ऊपर भी हम सीधा एक लाइन को ड्रॉ कर लेंगे और अब इसकी cutting कर लेते हैं। तो इसकी cutting हो गई है, ये इस तरीके से आएगा। इसके बाद इसके नीचे का पार्ट कट करेंगे। तो ये मैंने दो पीस लिए हैं। इसकी लंबाई चौड़ाई देख लेते हैं। ये नीचे का लाइनिंग पीस है तो इसमें हम ज़्यादा घेर नहीं रखेंगे। मेन फैब्रिक पर हम इसमें प्लेट्स लगाएंगे, इसमें हम ज़्यादा घेर नहीं रखेंगे। इसकी जो लेंथ है वो थर्टी वन है।
यानी इसकी चौड़ाई, और लेंथ जो है वो उन्नीस इंच है। चौड़ाई इसकी थर्टी वन है और लंबाई उन्नीस है। यहाँ पर हम छोटी छोटी प्लेट्स लगा लेंगे जो ऊपर का पार्ट है उसके हिसाब से। और अब इसे हम मेन फैब्रिक पर कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने मेन फैब्रिक पर भी इसको कट कर लिया है। नीचे का जो पार्ट है वो मैंने एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि नीचे के जो घेर रहेगा उसमें प्लेट्स ज़्यादा डलेंगी। तो अब हम इनमें प्लेट्स लगाएंगे और ऊपर का जो पार्ट है उसको स्टिच करेंगे। तो जो जो जॉर्जेट का फैब्रिक है वो ट्वेंटी फाइव इंचेस है डबल फोल्ड में। इसके बाद हम ऊपर का पार्ट देखते हैं। तो इसे हम इस तरीके से स्टिच करेंगे। हमें इसे पलटना नहीं है, हमें सीधा सीधा इस पर सिलाई लगानी है ऊपर से और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है। तो यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर दिया है और इस पर सिलाई लगा दी है। इसमें भी मैंने प्लेट्स लगा ली हैं, नीचे का जो लाइनिंग पीस है दोनों पीस पर, और जो मेन फैब्रिक है उस पर भी प्लेट्स लगा ली हैं। प्लेट्स हमें ऊपर का जो पार्ट है उसके हिसाब से लेंथ रखनी है प्लेट्स की। इसके बाद हम इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे और इसको पलट लेंगे। साइड से हमें इसको पलट लेना है। रॉन्ग साइड में हमें सिलाई लगानी है और सीधा करके इसको पलट लेंगे। इसी तरीके से हम लाइनिंग पीस पर भी करेंगे, साइड से सिलाई लगा लेंगे क्योंकि हम इसका जो घेर है वो अलग-अलग ही स्टिच कर रहे हैं, एक साथ नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने सभी पार्टों पर सिलाई लगा ली है साइड से और अब इनको हम सीधा कर लेंगे। मेन फैब्रिक पर भी सिलाई लगा ली है। इन सभी पार्ट को सीधा कर लेते हैं। तो इसका जो घेर रहेगा वो अलग-अलग हो जाएगा। अब ये जो लाइनिंग का पीस है इसे हम जो मेन फैब्रिक है इसके अंदर इसको इस तरीके से ऊपर से ही डाल देंगे और ऊपर से किनारे से हम सिलाई लगा लेंगे। इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे।
आप चाहें तो नीचे लाइनिंग के लिए सैटिन का फैब्रिक भी ले सकते हैं। यहाँ पर हम दोनों पार्ट में सिलाई लगा लेंगे। तो ये मैंने सिलाई लगा ली है दोनों पार्ट पर। और अब ये जो ऊपर का पार्ट है इसको हम स्टिच करेंगे। तो एक पार्ट मैंने सीधा रखा हुआ है और एक पार्ट को हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे। और यहाँ से हम जो कर्व किया था हमने वहाँ तक हम सिलाई लगाएंगे ऊपर से दोनों तरफ। तो ये मैंने दोनों तरफ सिलाई लगा ली है और इस तरीके से बीच से हम इसको खोल लेंगे और यहाँ पर हम नीचे सिलाई लगा लेंगे। यहाँ सिलाई लगा लेते हैं। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा ली है। और इसके बाद हम ऊपर से बेल्ट को फोल्ड कर देंगे आधा आधा इंच दबाते हुए। और ये मैंने लाइन ड्रॉ कर ली है, इस हिसाब से हम इसको तो यहाँ पर हम पूरे राउंड पर सिलाई लगा लेंगे। बस इलास्टिक के लिए इसमें हम थोड़ा सा गैप रहने देंगे इस तरीके से। तो ये मैंने सिलाई लगा ली है पूरे राउंड पर, बस यहाँ से ये इलास्टिक के लिए छोड़ा हुआ है। अब इसको सीधा कर लेते हैं और अब इसमें हम नीचे का पार्ट अटैच करेंगे। अब इसे हम इसमें अटैच करेंगे। तो दोनों पार्ट हमारे सीधे हैं। अब हम नीचे के पार्ट को इसके ऊपर उल्टा करेंगे इस तरीके से और इस राउंड को हम इसमें से निकालते हुए इस पर सिलाई लगाएंगे। इस पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा ली है। अब इसको सीधा कर लेते हैं। ये इस तरीके से आएगा। तो अब हम दूसरे पार्ट को भी स्टिच कर लेते हैं इसी तरीके से। इसे हमें इस तरीके से रखना है और ऊपर वाले पार्ट पर हम इसको उल्टा करके पलट लेंगे। और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये दूसरे पार्ट पर भी सिलाई लग चुकी है, इसको भी सीधा कर लेते हैं। तो ये इस तरीके से आ जाएगा।
इसके बाद नीचे जो बॉटम है इस पर हम इस तरीके से डबल फोल्ड करके सिलाई लगा लेते हैं, लाइनिंग के पीस पर भी और मेन फैब्रिक पर भी। और ये लेस हम नीचे लगाएंगे बॉटम पर इस तरीके से। तो ये मैंने नीचे लेस लगा दी है और इसको डबल फोल्ड भी कर लिया है नीचे से। यहाँ पर भी हम साइड से किनारे से एक लेस और लगाएंगे जो पतली वाली है। और ऊपर हम इलास्टिक लगा लेते हैं। ये मैंने इलास्टिक ली है, इसकी लेंथ देखते हैं। तो इसकी जो लेंथ रहेगी वो बीस इंच रहेगी। इसको कट कर लेंगे। और इसको इंसर्ट कर देते हैं इसमें, जहाँ से हमने ओपन रखा था। इलास्टिक को स्टिच कर लेंगे। तो ये इसमें इलास्टिक इंसर्ट हो गई है और अभी इसमें एक लेस और लगाएंगे हम।
तो ये मैंने इसमें नीचे से एक लेस और लगा दी थी। तो ये इसका फाइनल लुक है। और अब इसको मैं पूरे सेट के साथ आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल master crafter को, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए डिजाइन के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।